hello doston, नमस्कार, मैं हूँ उमा, Uma's Garden में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक और वीडियो लेके आई हूँ। आपको पता चल गया होगा कि ये कौन सी वीडियो है। देख सकते हो आप इसमें कितनी प्यारी प्यारी सी फ्लावरिंग हो रखी है। I hope आपको ढंग से दिख रही होगी क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा है तो पता ही नहीं चल रहा है कि प्रॉपर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। तो आज मैं ये प्लांट लेके आई हूँ baby Sun rose. देख सकते हो आप, सभी के घरों में ऑलमोस्ट होता होगा ये baby Sun rose. तो मैं उनको बताना चाहती हूँ कि इसकी केयर क्या करें और इसमें क्या fertilizer डालें या डालना भी है कि नहीं डालना है, ये सब कुछ मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और इसकी ग्रोथ देख सकते हो आप कितनी ज़्यादा ग्रोथ, और इसके जो लीव्स हैं वो कैसी शाइन कर रही हैं, और इसकी जो फ्लावरिंग है आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग हो रखी है। मीन्स कि एक पॉट में इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग हो रखी है कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि कितनी <laughs> ज़्यादा हो रखी है। मुझे बहुत खुशी है, इसका रिज़ल्ट मुझे काफ़ी अच्छा मिला है। तो मैं बताऊंगी कि मैंने क्या किया है इस पॉट के साथ जो मुझे इसमें इतनी ज़्यादा फ्लावर मिली है बाकी के पॉट्स के मुताबिक। और इसमें देखो मुझे हल्की सी फ्लावरिंग मिली है, देख सकते हो आप इसमें भी तीन चार फ्लावर खिले हुए हैं, लेकिन बड्स बनी हुई है इतनी ज़्यादा, देख सकते हो आप कितनी ज़्यादा खिले हुए हैं। तो दोस्तों मैं बताती हूँ इसकी केयर इतनी ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं है। आप इसकी कटिंग इस टाइम पे लगा सकते हैं, इसकी कटिंग का लगाने का कोई टाइम नहीं होता दोस्तों। आप कहीं से भी ये कटिंग लाओ और ये कटिंग लेके आओ और अपने प्लांट, अपने किसी भी प्लांटर में या जो आपका जिसमें आपने प्लांट लगाया है उसमें भी लगा सकते हैं। और इसके जो जो फूल होते हैं बहुत हार्डी जैसे होते हैं, मतलब कि इतने प्यारे होते हैं, मतलब इतनी जल्दी ये नहीं टूटते। देखो आपको मैं क्लोज़ करके दिखाती हूँ, एक तो धूप है, कुछ समझ नहीं आ रहा है कि दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा इस तरह से। तो ये देखो आप यहाँ पे कितना, मतलब जैसे सूरज होता है ना, बिल्कुल वैसे ही देखो आप, देखो जैसे सन होता है, देखो सेंटर में कैसे मतलब येलो येलो सा पूरा लगता है इस तरह से, जो प्रॉपर खिला खिल गया होता है उसमें इस तरह से सूरज की तरह बना हुआ होता है। तो इसमें इतनी ज़्यादा केयर नहीं है। तो इसको बताती हूँ कि प्रोपोगेट कैसे करते हैं। आप इसको कटिंग से प्रोपोगेट कर सकते हैं, ढेर सारे प्लांटर मतलब भर सकते हो आप इससे, गमलों में लगाएं आप। मैं इसका एक ही पॉट था मेरे पास, तो मैं बताती हूँ कि मैंने फ़र्स्ट टाइम ये किस में लगाया था। फर्स्ट टाइम मैंने इसमें लगाया था, देख सकते हो आप इसमें अभी तक कोई फ्लावर्स नहीं हुए, क्योंकि इसका रीज़न ये है दोस्तों, क्योंकि इसमें फ्लावर्स क्यों नहीं बने, क्योंकि मैंने इसकी इतनी कटिंग की, जो जो आगे की ब्रांचेज होती गई तो वो कटिंग मैंने सारी लगाई, जिसकी वजह से इसमें फ्लावर्स अभी तक नहीं आए। देख सकते हो आप, आप जितने भी आप एक प्लांट से मीन्स कि इतने ज़्यादा प्लांटर बना सकते हो इसके baby Sun rose के कि आप बांट बांट के भी थक जाओगे।
तो ये बेबी अगर आपने कोई जगह भी कवर करनी होती है तो तो आप वहाँ पे भी इसको लगा सकते हैं, बहुत ईजीली ये कवर हो जाती है। और इसकी रूट्स दोस्तों हफ़्ते में ही आ जाती हैं। इसकी अगर आप इसको लगाएँ और हफ़्ते बाद देखें आप इसकी रूट्स आ जाती है। तो ये प्लांट कभी भी हमारा नहीं मरता है और बरसात इतनी ज़्यादा होती है तो तब भी इतना ज़्यादा ख़राब नहीं होता है। अगर आपने इसको पॉट में लगा के रखा है तो अगर आप इसको ओवर वाटरिंग कर रहे हो तो उसकी वजह से थोड़ा सा हो सकता है ये ख़राब या इसकी लीव्स इस तरह से। इसको अगर जैसे मैंने इसको डायरेक्ट सनलाइट पे रखा है तो आप भी इसको डायरेक्ट सनलाइट पे रख सकते हो, कोई नुकसान नहीं होगा है। तो अब बताते हैं कि इसमें फ्लावरिंग क्यों नहीं हो रखी है इस वाले में। इसमें इतनी अच्छी फ्लावरिंग क्यों नहीं हो रखी है, इसमें सिर्फ़ बहुत सारी ब्रांचेज आ रखी है और फ्लावरिंग नहीं हो रखी। तो दोस्तों मैं इसका राज बताती हूँ क्योंकि जब मैंने इसको लगाया था और उसके बाद इसमें फ्लावरिंग वगैरह कुछ नहीं आ रखी थी तो मैंने इसमें थोड़ी सी डीएपी और जो उसमें डीएपी के साथ जो होता है ना, क्या बोलते हैं, वो सब कुछ मैंने इसके अंदर डाल दिया, मैग्नीशियम और और पोटास, कैल्शियम, ये सब कुछ मैंने इसके अंदर डाल दिया था। तो जिसकी मुझे ये रिज़ल्ट मिला है, ये प्लांट मेरा देख सकते हो कितना ज़्यादा हेल्दी है। तो इसमें फ्लावरिंग भी मुझे सबसे ज़्यादा मिली। तो फ्लावरिंग दोस्तों हमें डीएपी से मिलती है। अगर आप इसमें डीएपी डाल दें तो आपको फ्लावरिंग बहुत सारी मिली है, इनमें नहीं डाली थी तो आप देख सकते हैं ग्रोथ इनमें अच्छी है, लेकिन होगी फ्लावरिंग, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा इसमें फ्लावरिंग होगी। इसमें मैं कोई कोई भी fertilizer नहीं डालती हूँ, देख सकते हो आप। और इसमें भी मैंने कोई fertilizer नहीं डाला तो उसके बावजूद भी मुझे इसमें फ्लावरिंग मिली हुई है, लेकिन इतनी नहीं मिली है और ना ही इतनी अच्छी ग्रोथ हो रखी है इसमें। और इसकी ग्रोथ अच्छी है लेकिन इसमें फ्लावरिंग अभी नहीं हुई है तो मैंने बताया कि फ्लावरिंग क्यों नहीं हो रखी है क्योंकि इसकी मैंने जितनी भी कटिंग है सारी मैंने लगा दी। देखो आप देख सकते हैं कि मैंने हर जगह से कटिंग करके रखा हुआ है, जहाँ से न्यू न्यू कटिंग करके रखा हुआ है, सिंपल मिट्टी। और हो सकता है अब क्योंकि इसकी शायद रूट्स भी बाउंड होगी होगी अंदर, क्योंकि इसकी जो सॉइल है काफ़ी टाइम हो गया चेंज नहीं की मैंने, तो इसको भी चेंज करना पड़ेगा। तो तब भी ग्रो नहीं करता है क्योंकि इसकी जो सारी जो कटिंग है मैंने लगा दी हुई, ये जो कटिंग है ये इसी से लगाई है मैंने टोटल, देख सकते हो आप। तो मैंने बताया कि आप छोटी सी छोटी कटिंग से इसको आप प्रोपो कर सकते हैं, fertilizer भी आप इसमें दे सकते हैं, ऑर्गेनिक भी दे सकते हैं। और अगर आपने मिट्टी में लगाया है तो दोस्तों आपको fertilizer देने की कोई ज़रूरत नहीं, तो आपको ढेरों फ्लावर मिलेंगे क्योंकि मिट्टी में ऑलरेडी बहुत सारे ऐसा fertilizer होता है जो हमें पॉट्स में नहीं मिलता मिलता है। पॉट में छोटा सा होता है, उसमें थोड़ी सी मिट्टी होती है जिसमें इतने ज़्यादा पोषक तत्व नहीं होते हैं हमारी प्लांट के लिए। तो बस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करती हूँ, इसको यहीं स्टॉप करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो पे, किसी और नेक्स्ट टॉपिक पे। तब तक के लिए बाय बाय।